नमस्कार दोस्तों, इस video में हम डिस्कस करेंगे कि Sitadoc M Tablet का उपयोग किन कंडीशंस में किया जाता है, Sitadoc M Tablet को कैसे लेना चाहिए और Sitadoc M Tablet की वजह से क्या साइड इफेक्ट्स हो सकते हैं। और यह भी डिस्कस करेंगे कि Sitadoc M Tablet को लेते समय क्या-क्या सावधानियां रखनी चाहिए। Sitadoc M एक ब्रांड नेम है। Sitadoc M Tablet के अंदर दो दवाओं का कॉम्बिनेशन होता है। Sitadoc M Tablet के अंदर सॉल्ट कंपोजिशन सीटाग्लिप्टिन और मेटफॉर्मिन होता है। जब किसी व्यक्ति का ब्लड शुगर लेवल किसी एक दवा से नियंत्रण में न हो रहा हो, तब डॉक्टर दो दवाओं के कॉम्बिनेशन वाली Sitadoc M Tablet को लेने की सलाह दे सकता है। Sitadoc M Tablet का उपयोग टाइप टू डायबिटीज में ब्लड शुगर के लेवल को नियंत्रण में करने के लिए किया जाता है। Sitadoc M Tablet शरीर में ब्लड शुगर के लेवल को कम करती है। शरीर में शुगर के लेवल को नियंत्रण में रखना बहुत ही जरूरी होता है, क्योंकि लंबे समय तक शुगर लेवल ज्यादा रहने की वजह से किडनी डैमेज हो सकती है, आंखों की देखने की दृष्टि कम हो सकती है और शरीर की नसें डैमेज हो सकती है। इसलिए शरीर में शुगर के लेवल को नियंत्रण में रखना बहुत ही जरूरी होता है। खाना खाने के दो घंटे बाद एक नॉर्मल व्यक्ति का ब्लड शुगर लेवल एक सौ चालीस से कम होता है। खाना खाने के दो घंटे बाद यदि किसी व्यक्ति का ब्लड शुगर लेवल एक सौ चालीस से लेकर दो सौ के बीच में है तो वह व्यक्ति प्री डायबिटिक स्टेज पर है। प्री डायबिटिक स्टेज पर शुगर लेवल को बिना दवाओं की मदद से नियंत्रण में किया जा सकता है। प्री डायबिटिक स्टेज पर शुगर लेवल को नियंत्रण में करने के लिए रेगुलर एक्सरसाइज और लाइफस्टाइल व खान पान में बदलाव करके ब्लड शुगर लेवल को नियंत्रण में किया जा सकता है। यदि किसी व्यक्ति का ब्लड शुगर लेवल दो सौ से ज्यादा है तो हम कह सकते हैं कि उस व्यक्ति को डायबिटीज की समस्या है। दोस्तों, अगर आपको video पसंद आ रहा है तो कृपया video को लाइक करना व चैनल को सब्सक्राइब करना न भूलें। साइड इफेक्ट्स की बात करें तो वैसे तो ज्यादातर व्यक्तियों में Sitadoc M Tablet की वजह से कोई साइड इफेक्ट्स नहीं होते हैं, लेकिन कुछ परसेंट व्यक्तियों में Sitadoc M Tablet की वजह से कुछ साइड इफेक्ट्स हो सकते हैं, जैसे जुकाम होना, खांसी होना, गले या फेफड़ों में इन्फेक्शन होना, दस्त होना, कब्ज होना, उल्टी आना या उल्टी आने का मन होना, शरीर के जोड़ों व मांसपेशियों में दर्द होना, मुंह के स्वाद में बदलाव होना, कमर में दर्द होना, पेट में दर्द होना और सिरदर्द होना आदि side effects Sitadoc M Tablet की वजह से हो सकते हैं। इसके अलावा Sitadoc M Tablet को शुगर कम करने की अन्य दवाओं के साथ लेने से शरीर का ब्लड शुगर लेवल बहुत ज्यादा कम भी हो सकता है। Sitadoc M Tablet की वजह से एलर्जिक रिएक्शन भी हो सकता है। यदि आपको Sitadoc M Tablet को लेने के बाद सांस लेने में दिक्कत, मुंह, गले, होठों या त्वचा पर सूजन, त्वचा पर खुजली, त्वचा पर रैशेस या एकदम से बुखार होता है तो आपको तुरंत ही डॉक्टर से परामर्श लेना चाहिए, क्योंकि ये लक्षण एलर्जिक रिएक्शन के हो सकते हैं और एलर्जिक रिएक्शन होने पर तुरंत मेडिकल treatment की आवश्यकता होती है। अब हम डिस्कस करेंगे कि Sitadoc M Tablet को कैसे लेना रिकमेंडेड होता है। Sitadoc M Tablet को खाना खाते समय बीच में लेना रिकमेंडेड होता है या Sitadoc M Tablet को खाना शुरू करने से तुरंत पहले लेना रिकमेंडेड होता है। Sitadoc M Tablet की डोज उम्र, शरीर के वजन और शरीर में ब्लड शुगर के लेवल की गंभीरता के आधार पर सभी व्यक्तियों में अलग-अलग हो सकती है, इसलिए आपको Sitadoc M Tablet को आपके डॉक्टर द्वारा बताई गई डोज में ही लेना चाहिए। अब हम डिस्कस करेंगे कि Sitadoc M Tablet को लेते समय क्या-क्या सावधानियां रखनी चाहिए। शुगर को अच्छी तरह से नियंत्रण में करने के लिए आपको Sitadoc M Tablet के साथ-साथ रेगुलर एक्सरसाइज करनी चाहिए, चिंता व तनाव से बचना चाहिए, पर्याप्त मात्रा में नींद लेनी चाहिए और यदि आपके शरीर का वजन ज्यादा है तो वजन को कम करना चाहिए। टाइप वन डायबिटीज होने पर, कोई सर्जरी होने पर, डायबिटिक कोमा होने पर और डायबिटिक कीटोसिस होने पर Sitadoc M Tablet को लेना रिकमेंडेड नहीं होता है। ब्लड शुगर बहुत ज़्यादा कम होने से बचने के लिए आपको Sitadoc M Tablet को लेने के बाद खाने को स्किप नहीं करना चाहिए और आपको Sitadoc M Tablet को लेने के बाद आपको अपने रेगुलर शेड्यूल पर खाने का सेवन करना चाहिए। प्रेग्नेंट महिलाओं में ब्लड शुगर के लेवल को नियंत्रण में करने के लिए इंसुलिन को ही सबसे सुरक्षित माना गया है। प्रेग्नेंट महिलाओं और स्तनपान करा रही महिलाओं के लिए Sitadoc M Tablet का सेवन करना रिकमेंडेड नहीं है। video को देखने के लिए आपका धन्यवाद। अगर आपको video पसंद आया तो प्लीज़ video को लाइक कर देना, चैनल को सब्सक्राइब कर लेना और अगर आपका Sitadoc M Tablet से संबंधित कोई प्रश्न है तो आप comment करके पूछ सकते हैं।